तो गाइस pokemon की एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो स्नेक्स एक ऐसे क्रीचर्स हैं जिससे बहुत सारे लोगों को डर लगता है। अब कुछ लोग नहीं भी डरते, पर गाइस पोकेमॉन्स भी रियल लाइफ के एनिमल्स और क्रीचर्स पर ही बेस्ड हैं। तो ऐसे में बहुत सारे पोकेमॉन्स स्नेक्स को देखकर बनाए गए हैं। जनरेशन वन से जैसे एकेंस और आर्बॉक, और जनरेशन एट में भी सिलिकोबरा है। पर मुझे पता है कि तुम्हें ये ज़रूर जानना होगा कि इनमें से सबसे स्ट्रॉन्ग स्नेक pokemon कौन सा है, कौन है इनमें सबसे खतरनाक और सबसे बेस्ट। अगर हम इन सभी पोकेमॉन्स की बैटल करवाएं तो इनमें से कौन जीतेगा। तो आज हम ऐसे टॉप टेन पोकेमॉन्स को देखने वाले हैं जो स्नेक्स पर बेस्ड हैं। इनमें ऐसे पोकेमॉन्स भी होंगे जो सिर्फ दिखने में लंबे और बड़े हैं। तो अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर देना, और अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दो और भी ऐसी pokemon की वीडियोस के लिए। तो अब ज़्यादा बात नहीं करते हैं और करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। पर इस टॉप टेन लिस्ट को शुरू करने से पहले मैं तुम्हें एक कमाल के ऐप के बारे में बताना चाहता हूँ जिसका नाम है डॉक्टर फोन, और इसमें एक नया फीचर आया है जिसका नाम है वर्चुअल लोकेशन। इस ऐप का यूज़ करके तुम ईजिली अपनी लोकेशन को चेंज कर सकते हो। ये ए आर गेम्स और ऐसे बहुत से ऐप्स की लोकेशन को चेंज कर सकता है। सिंपली तुम इसे पोकेमोन गो में भी यूज़ कर सकते हो। तुम्हें बस इसे डाउनलोड करके यूज़ करना है। सारी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। ये आई ओ एस और विंडोज़ पी सी के लिए है। अगर तुम गेम्स की लोकेशन को चेंज करना चाहते हो तो इसे ट्राई ज़रूर करना। ये लिस्ट स्टार्ट होती है नंबर टेन पर गॉर्बिस से। ये ब्यूटीफुल वाटर टाइप गॉर्बिस क्लैम्पर्ल के दो पॉसिबल एवोल्यूशंस में से एक है। दूसरा वाला है हंटेल। पॉकेडेक्स की एंट्रीज के हिसाब से गॉर्बिस की बॉडी का कलर सीजन्स के हिसाब से चेंज होता रहता है और ये स्प्रिंग टाइम में सबसे ज़्यादा पिंक हो जाता है। हालांकि गॉर्बिस और हंटेल के बेस स्टैट्स एकदम सेम हैं फोर एटी फाइव, पर गॉर्बिस का मूव पूल बहुत ज़्यादा सही है। इसमें साइकिक और आइस टाइप अटैक्स हैं, जैसे ये सीख सकता है साइकिक, ब्लिजर्ड और शैडो बॉल। नंबर नाइन का pokemon है गलार रीजन से और ये है Sandaconda. Sandaconda Pokemon sword and shield का मेरा फेवरेट स्नेक pokemon है। ज़रा तुम इसे देखो यार, ये बहुत स्कैरी है और पावरफुल भी बहुत ज़्यादा है। ये एक प्योर ग्राउंड टाइप है जो डेजर्ट एनवायरनमेंट की बहुत सारी स्नेक स्पीशीज के जैसा है, लाइक रेडल स्नेक्स और साइड वेंडर्स। इसके बेस स्टैट की बात करें तो ये है फाइव हंड्रेड टेन। वाओ ऑसम ना। सैंडाकोंडा के पास में कमाल की ताकत है और इसकी एबिलिटीज इसे और कहीं ज़्यादा स्ट्रांग बना देती हैं, जैसे स्टेल्थ रॉक, अर्थक्वेक और कोयल। ये सभी चीज़ें इसे एक डेडलीएस्ट स्नेक pokemon बनाती हैं। ये स्नेक pokemon दिखने में भी डरावना है और साथ ही में इसकी पावर भी बहुत ज़्यादा है।
नंबर एट में है स्टीलिक्स। अगर तुम्हें नहीं पता हो तो इसे एक आयरन स्नेक pokemon भी कहा जाता है। इस बड़े से स्टील के स्नेक के पास में सबसे स्ट्रॉन्ग स्टील टाइप मूव्स थे, पर सिर्फ इसके जनरेशन में। अभी तो ऐसे बहुत सारे स्ट्रॉन्ग स्टील टाइप्स आ चुके हैं। स्टीलिक्स का टोटल बेस स्टैट है फाइव हंड्रेड टेन, जो सेम सैंडाकोंडा के बराबर है, पर इसके मेगा एवोल्यूशन में आने के साथ ही इसके हंड्रेड पॉइंट्स बढ़ जाते हैं। और तुम्हें पता है ये हमेशा से ही एक ग्रेट pokemon रहा है। सबसे फेमस स्टीलिक्स ब्रॉक का है और साथ ही में जिम लीडर जैस्मिन का स्टीलिक्स भी हमें एनिमे, गेम्स और मांगा में दिखाया है। नंबर सेवन में है सर्पीरियर। यूनोवा रीजन के ग्रास टाइप स्टार्टर pokemon स्नाइवी का आखिरी इवोल्यूशन है सर्पीरियर। और मुझे कहने की जरूरत नहीं है, सर्पीरियर का मतलब स्नेक ही होता है। ना ही इसके हाथ हैं और ना ही पैर हैं। पहले जब ये स्नाइवी था इसके हाथ और पैर थे, पर इसके इवोल्यूशन के साथ ही वो इसकी बॉडी के साथ में जुड़ चुके हैं, जिससे ये एक प्योर स्नेक pokemon बन जाता है। साथ ही में इसका बेस स्टैट है फाइव हंड्रेड ट्वेंटी एट, इसलिए सर्पीरियर एक स्ट्रॉन्ग स्नेक pokemon है। नंबर सिक्स में है माइलोटिक। माइलोटिक पूरे समुंदर की सबसे ब्यूटीफुल सरपेंट है, क्योंकि इसके एवोल्यूशन के लिए इसे बहुत ज़्यादा हाई लेवल की ब्यूटी चाहिए होती है। बहुत सारे ट्रेनर्स के पास में ये ब्यूटीफुल pokemon है, जैसे पाइक क्वीन लूसी और लोजामाइन। पर माइलोटिक अपने अपोनेंट से लड़ने की वजह उसे शांत कर देता है। इसकी पोकेडेक्स की एंट्रीज के हिसाब से ये एक शांत और नरम दिल की pokemon है। ये एक ऐसी एनर्जी पल्सिंग वेव को निकालती है जिससे गुस्से से भरा अपोनेंट भी शांत हो जाता है। इसका बेस स्टैट है फाइव हंड्रेड फोर्टी। ये रियली बहुत ब्यूटीफुल pokemon है, पर ये मत सोचना ये pokemon लड़ नहीं सकता, क्योंकि जब बातों से काम नहीं होता ना तो ऑब्वियसली लड़ सकता है। नंबर फाइव में है गैराडोस। अब तुम ये कह सकते हो कि गैराडोस एक ड्रैगन है, क्योंकि इस pokemon की इंस्पिरेशन थोड़ी बहुत चाइनीज ड्रैगन से ली गई है जो पानी में रहता है। पर हालांकि इसका टाइप ड्रैगन नहीं है, क्योंकि साथ में इसे बनाने के लिए इंस्पिरेशन सी सरपेंट से ली गई है। और ये चीज़ तुम इसकी इतनी लॉन्ग बॉडी को देखकर समझ सकते हो। गैराडोस अपने नॉर्मल और मेगा एवोल्यूशन में आपको तक बुझा सकता है। और यार तुम सभी इसे बहुत अच्छी तरह से जानते हो, ये सबसे जाना माना स्नेक है इस लिस्ट का, क्योंकि ये जनरेशन वन से है। और तुम्हें रेड गैराडोस के बारे में तो पता ही होगा, वो कितना ज़्यादा औसम है। नंबर फोर में है जायगार्ड का फिफ्टी परसेंट फॉर्म। जायगार्ड हमें बताया गया था pokemon एक्स एंड वाई की सीरीज में। मैं फुल वाले जायगार्ड की बात नहीं कर रहा हूँ, ये जायगार्ड का फिफ्टी परसेंट फॉर्म है और सभी इसे बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। ये दिखने में एक छह मुंह वाले स्नेक के जैसा है और या तो एक कोबरा के जैसा लगता है। और यार ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। ये एक स्ट्रॉन्ग लेजेंडरी स्नेक pokemon है। इसका बेस स्टैट सिक्स हंड्रेड है और पूरे pokemon की हिस्ट्री में इसका शाइनी फॉर्म सबसे ज़्यादा रेयर है।
साथ में ये ऑरा ट्रियो का एक मेंबर है। इसमें जर्नियास, इवेटल और जायगार्ड हैं। जब भी जर्नियास और इवेटल में कुछ गड़बड़ हो जाती है तो ये अपनी एनर्जी को रिलीज करता है। नंबर थ्री में है गैरेटीना का ओरिजिन फॉर्म। इसे तुम कह सकते हो कि ये एक धोखेबाज ईविल pokemon है जिसने आर्कियस को तक धोखा दिया था। ये एक माइथिकल लेजेंडरी है। अगर तुम्हें इसकी बैक स्टोरी पता है तो तुम जानते होगे ये डिस्टॉर्शन वर्ल्ड में रहता है, जहां इसका एक नया फॉर्म है जिसे ओरिजिन फॉर्म कहते हैं। इस फॉर्म में गैरेटीना बाईस फीट का हो जाता है और ये काफ़ी शांत है और ये अपने होम वर्ल्ड डिस्टॉर्शन वर्ल्ड से भी बाहर आ सकता है। इसने डियाल्गा और पाल्किया की तक वाट लगा के रखी थी। और गाइस तुम्हें ना पता हो तो गैरेटीना को डायमंड के रेजीगिगस ने वापस डिस्टॉर्शन वर्ल्ड में भेज दिया था। बिल्कुल सर्पीरियर के जैसे गैरेटीना के बड़े फॉर्म में इसके हाथ और पैर रहते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा डरावना दिखता है। इसका बेस स्टैट है सिक्स हंड्रेड एट्टी, जो कि सच में कमाल का है। जय हो गैरेटीना आपकी। नंबर टू में है rayquaza, मेरा और तुम सभी का all time favourite legendary Pokemon. इस उड़ते हुए स्नेक को पकड़ना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन एक बार अगर तुमने इसे पकड़ लिया तो फिर तो मज़े हैं। और मास्टर बॉल्स किस दिन काम आएंगी। इसका बेस स्टैट है सिक्स हंड्रेड एट्टी और मेगा एवोल्यूशन में हंड्रेड पॉइंट्स जुड़ जाते हैं और ये सेवन एट्टी का हो जाता है। गाइज इस pokemon का मेगा एवोल्यूशन म्यूटो को भी हरा सकता है। rayquaza आज तक का सबसे ज़्यादा पसंद करने वाला लेजेंडरी pokemon है और ग्राउडॉन और काइगर के बीच की लड़ाई को शांत करने का काम भी सीखा है। यहाँ तक कि गाइस pokemon वर्ल्ड में इस लेजेंडरी rayquaza की पूजा तक की जाती है। इसने कई बार इस दुनिया को बचाया है। रियली ये एक सेवियर pokemon है। मतलब जब भी pokemon वर्ल्ड में कोई मुसीबत आती है ना, हम हमेशा rayquaza को याद करते हैं। और गाइस pokemon की हुपा वाली मूवी में भी इसी pokemon ने सभी को बचाया था। यही एक था जो सभी को बचाने आया था। और हाँ गाइस ये एक ड्रैगन भी है, पर उससे ज़्यादा ये एक उड़ने वाला सबसे बड़ा pokemon है। और हाँ तुम ये भी कह सकते हो कि ये सबसे बड़ा स्नेक pokemon है स्नेक्स के मामले में। तो गाइस फाइनली नंबर वन में एकदम न्यू लेजेंडरी pokemon है और ये है eternetus. गाइस eternetus अभी तक का सबसे बड़ा और लंबा pokemon है। साथ में सभी स्नेक्स और स्नेक्स के जैसे pokemon में इसका एटर्नामैक्स फॉर्म सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। इसका नॉर्मल बेस स्टेट है सिक्स हंड्रेड नाइंटी और eternetus जब एटर्नामैक्स फॉर्म में होता है तब ये one thousand one hundred twenty five हो जाता है। डरावना है ना। ऑनेस्टली गाइज आज तक मैंने इस pokemon से ज़्यादा स्टैट्स किसी भी pokemon के नहीं देखे। अगर तुम्हें ऐसा कोई pokemon पता हो जिसका बेस स्टैट इससे ज़्यादा है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। मुझे सच में इस pokemon के स्टैट्स बहुत ज़्यादा हाई लगे हैं। और तुम्हें ना पता हो तो पूरे गलार रीजन में जितने भी जाइगेंटामैक्स और डायनामैक्स फॉर्म्स होते हैं वो सब इसी की पावर है।
और तुम्हें इसके बारे में जानना है तो मैंने इसके ऊपर पहले एक वीडियो बना के रखी है, वो वाली वीडियो ज़रूर देख लेना। और गाइस इसका सिग्नेचर मूव है एटर्ना बीम। अगर किसी भी pokemon को ये लग गई ना तो वो दोबारा नहीं उठ पाएगा। इसी वजह से इसने साबित किया है ये पूरे pokemon वर्ल्ड का सबसे स्ट्रॉन्ग स्नेक pokemon है। एनीवेज गाइस, तुम्हें क्या लगता है इन सब के बारे में? इन सभी की लड़ाई होगी तो कौन जीतेगा? मुझे कमेंट्स में ये चीज़ ज़रूर बताना। कौन ज़्यादा पावरफुल है, rayquaza या eternetus? जाओ और कमेंट्स में बताओ। और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना, और अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दो और भी ऐसी pokemon की वीडियोस के लिए। और हाँ गाइस, छोटे छोटे अपडेट्स के लिए मुझे इंस्टाग्राम और ट्विटर में फॉलो करना मत भूलना, वहाँ पर मैं बहुत सारे अपडेट्स दे देता हूँ। और एक और चीज़, हमारे गेमिंग चैनल को ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहाँ पर हम ऐसे बहुत सारे गेम्स खेलते हैं, pokemon के सभी गेम्स, और तुम जो भी कह दो हम बहुत मज़े करते हैं, इसलिए हमारे गेमिंग चैनल को जाके सब्सक्राइब करो। तो ओके गाइस, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।